बिहार की नितीज सरकार के मंत्री मंडल का मंगलवार को विस्तार हो गया है नितीज सरकार में 17 मंत्रियों को राज्यपाल ने शपत दिलाई है बिहार सरकार में बीजेपी के 9 और जेडियों के 8 चहरों को जगा दी गई है बिहाद सरकार में बीजेपी ने युवा चहरों को जगा दी तो वहीं जेडियू ने युवा और वरिष्ट लोगों का ताल्मिल बठाने की पूरी कोशिश की बीजेपी ने मुस्लिम चहरे के तोर पर जहां शेहनवाज हुसेन को कैबिनेट में शामिल कराया तो वहीं जेडियू ने बीएसपी से आए अविधायक जामन खान को मंत्री बनाया है वहीं मंत्री मंडल विस्तार के बाद नए मंत्रियों के बीच विभागों को अबटवारा भी करतिया गया विजेती के कदावर नेता शेहनवाज हुसेन को उद्योक मंत्री तथा शवन कुमार को ग्रामीन विकास मंत्री बनाया गया है जेडियू नेता मदन सहनी को समाच कल्याण विभाग प्रमोत कुमार को गन्ना उद्योक और विधी संजे कुमार जहा को जन सादन तथा सूचना एवं जन संपर्क लैसी सिंग को खाद्य एवब उभ्योकता सनरक्षन मंत्री समराठ चौदरी को पंचायती राज मंत्री बनाया गया है सुशान सिंग राजपूत के भाई नीरज कुमार सिंग को प्रयावन मंत्री सुभाज सिंग को सहिकाईता मंत्री नितिन नवीन को पत निर्मान मंत्री जबकी सुमिस कुमार सिंग को विज्ञान मंत्राले सौपा गया है बिहार के पूर डिजीपी सुनिल कुमार को नद्य निश्यद जपकी नारैंड प्रशात को पयाटन जयनत राज को ग्रामीन कारे आलोक रंजन को कला संस्कृती जामिन खान को अलप संकर कलियान तथा जनक राम को खान तथा भूर्तत मंत्राले का जिम्मा सौपा गया है आपको बता दें कि वीचेपी के 16 मंत्रियों के पास 22 भाग है जबकि जेडियू के 13 मंत्रियों के पास 21 भाग है